हाय एवरीवन, आज मैं फिर से एक बार भैया को लेकर आई हूँ। आज वो आपके साथ शेयर करने वाले हैं अपनी पनीर वाली टिक्की, जो कि बहुत ज़्यादा क्रिस्पी होती है, खाने में मज़ा आ जाता है। वो खुद लेकर आए हैं इस रेसिपी को, आज अपनी सीक्रेट आपके साथ शेयर करने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा अगर आपको भी ये टिक्की सीखनी है। तो आज की वीडियो शुरू करते हैं।
हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? मैं गीता वर्मा, geetakinnu recipes में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
तो यहाँ पे सबसे पहले भैया ने लिए हैं एक किलो उबले हुए आलू। आलू को वो छिल रहे हैं। इसके बाद यहाँ पे आलू को कद्दूकस करना है। कुछ टिप्स हैं जो भैया ने शेयर की मेरे साथ, पर यहाँ पर बैकग्राउंड नॉइज़ बहुत ज़्यादा थी, इसलिए हमें आवाज़ को हटाना पड़ा। तो आलू को जितना भी आप उबालते हैं उससे एक या दो सीटी आपको कम लगानी है, ज़्यादा नहीं उबालना है। और आलू को पानी में रहने ना दें, जैसे ही आलू उबल जाए उन्हें फटाफट निकाल के ठंडा कर लें। अब यहाँ पे आलू को कद्दूकस कर लिया भैया ने। इसमें चार से पाँच टेबलस्पून ये अरारोट मिला रहे हैं। इसकी जगह आप कॉर्नफ्लोर भी मिला सकते हैं और इसकी जगह आप चावल का आटा भी मिला सकते हैं। साथ ही भैया ने थोड़ा सा बेसन मिलाया है इसमें। तो बेसन और अरारोट की क्वांटिटी कम ज़्यादा हो सकती है, वो डिपेंड करता है आलू आपका कितना गीला है। तो आपको थोड़ा सूखा मिक्सचर बनाना है, बहुत ज़्यादा आपको इसे गीला नहीं रखना है, थोड़ा सा टाइट होना चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं किस तरह का है, आपको भैया दिखा रहे हैं। थोड़ा सा स्टिकी है, बहुत सूखा तो नहीं होगा क्योंकि आलू जो होता है वो बहुत स्टिकी होता है। और लास्ट टाइम भैया ने जब अपनी रेसिपी शेयर की थी, बहुत लोग पूछे थे क्या इसमें नमक वगैरह नहीं ऐड किया करना है। तो आलू में बिल्कुल भी नमक आपको ऐड नहीं करना है, उससे क्या होगा, वो पानी छोड़ देगा। अब यहाँ पर भैया स्टफिंग तैयार कर रहे हैं, उसके लिए भैया ने यहाँ पे सौ ग्राम पनीर लिया है जिसे वो कद्दूकस कर रहे हैं। बहुत सारे लोगों को मेरे भैया बोलने से प्रॉब्लम होती है, तो वो आ, इस वीडियो को म्यूट करके देख सकते हैं, क्योंकि लास्ट टाइम बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे थे कि मैम आप भैया भैया बहुत बोलते हैं। यहाँ पे भैया ने आ, एक कप के करीब उबली हुई मटर मिलाई है इसमें। अब भैया स्टफिंग में नमक मिला रहे हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग। साथ ही भैया यहाँ पे काला नमक इस्तेमाल कर रहे हैं, दोनों नमक इस्तेमाल कर रहे हैं, इसलिए ध्यान से डालिएगा क्योंकि नमक ज़्यादा भी हो सकता है, तो थोड़ा थोड़ा डालें दोनों ही नमक। यहाँ पे भैया लाल मिर्च ऐड कर रहे हैं स्टफिंग में एक टीस्पून के करीब।
तो ये जो टिक्की है बहुत ही टेस्टी लगती है, पनीर वाली टिक्की है। यहाँ पे भैया ने एक टीस्पून गरम मसाला ऐड किया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये हमारी स्टफिंग तैयार हो गई है। तो इस तरीके से ये जो टिक्की है बहुत ही टेस्टी बनती है। आप बिना स्टफिंग के भी इसे बना सकते हैं, पर जब स्टफिंग वाली टिक्की बनाएंगे पनीर वाली तो वो बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। तो ये स्टफिंग तैयार हो गई है। अब यहाँ पे हम चटनी बना रहे हैं, वो भी बिना इमली बिना गुड़ की। तो यहाँ पे एक कप चीनी का इस्तेमाल किया है और एक तिहाई कप यहाँ पे अमचूर का इस्तेमाल किया है। आधा कप मैं यहाँ पे पानी ऐड कर रही हूँ। अगर आपको बाद में जो चटनी है वो गाढ़ी लगती है तो आप इसमें थोड़ा पानी और ऐड कर सकते हैं। एक टेबलस्पून यहाँ पे चाट मसाला ऐड किया है। अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे। गैस मैंने अभी तक ऑन नहीं की है तो अब मैं गैस ऑन कर दूँगी। साथ ही मैंने इसमें एक टीस्पून लाल मिर्च ऐड कर दी है। इसे पकने देंगे धीरे धीरे, आप देखेंगे जैसे जैसे इसमें उबाल आएगा चटनी आपकी गाढ़ी होती जाएगी। साथ ही देगी मिर्च ऐड करेंगे एक टेबलस्पून। इससे आपको कलर इसमें ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही अच्छा रेड कलर आ जाएगा। और जो देगी मिर्च होती है वो बहुत ज़्यादा तीखी भी नहीं होती है। काला नमक ऐड कर देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। ये जो चटनी है बहुत ही टेस्टी बनती है। तो एक तरफ चटनी को पकने देते हैं, इधर टिक्की देख लेते हैं भैया किस तरीके से टिक्की तैयार कर रहे हैं। तो यहाँ पे भैया ने जिस तरीके से हम आलू के पराठे बनाते हैं उस तरीके से यहाँ पे पेड़ा बनाया और उसके अंदर इस तरीके से स्टफिंग भर दी है। तो बहुत ज़्यादा स्टफिंग ना भरें, नहीं तो ये फट भी सकते हैं क्योंकि आलू थोड़े से सॉफ्ट हैं, गीले हैं। तो ध्यान से इस तरीके से आप हाथ में थोड़ा तेल लगा सकते हैं जिससे कि आपकी टिक्की फटे नहीं। अगर हाथ में तेल लगा के इसे बनाएंगे, ये देखिए भैया हाथ में तेल लगा रहे हैं, इससे जो टिक्की है वो चिपकती नहीं है हाथ में और बहुत ही आसानी से आप बना सकते हैं। तो जितने बड़े साइज़ की आप बनाना चाहते हैं उतने बड़े साइज़ की आप टिक्की बना सकते हैं। भैया जो मार्केट में बेचते हैं उसी साइज़ की टिक्की बना रहे हैं। तो आप देख सकते हैं भैया ने किस तरीके से टिक्की बनाई है। यहाँ पे एक टिक्की जो है वो देखिए फट गई थी, भैया ने तेल नहीं लगाया था, तो इस तरीके से कई बार फट भी जाती है, तो बहुत ध्यान से बनाएं। और यहाँ पे जो चटनी है ये देखिए काफ़ी अच्छा सा उबाल आ गया है चटनी। ये देखिए जैसे कितनी गाढ़ी हमारी चटनी बनी है। अगर आपको ज़्यादा गाढ़ी लगे तो आप इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हैं, अगर आप पतली रखना चाहते हैं तो। पकने ठंडी होने के बाद ये और ज़्यादा गाढ़ी हो जाती है। तो इसे मैंने साइड में रख दिया, चटनी तैयार हो चुकी है। अब भैया यहाँ पे तेल डाल रहे हैं। यहाँ पे जो घर का लोहे का तवा होता है वही यूज़ कर रहे हैं। आपको नॉनस्टिक तवा यहाँ पे यूज़ नहीं करना है। लोहे के तवे पे जो टिक्की है वो बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनती है। और यहाँ पे आप तरीका देख सकते हैं भैया किस तरीके से टिक्की बना रहे हैं। गैस यहाँ पे मीडियम पे है और तेल अच्छा सा तेज़ गरम है। तो आप देखिए भैया किस तरीके से बना रहे हैं।
तो यहाँ पे बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम होने वाली है मेरे भैया बोलने से, क्योंकि भैया बोलना किसी को बुरा, बुरी बात नहीं है। मैं उन्हें अंकल नहीं बोल सकती क्योंकि मेरी, मेरे से कम उम्र के हैं और मैं उन्हें बेटा भी नहीं बोल सकती, इतने छोटे भी नहीं हैं। तो बहुत लोगों को लास्ट टाइम कंप्लेंट आ रही थी बहुत ज़्यादा कि मैम आप भैया भैया बहुत बोलते हैं। तो किसी को भैया बोलना बहुत बुरी बात नहीं है। बहुत लोगों को लग रहा है कि शायद मैं भैया बोल रही हूँ तो बुरी बात है। किसी को भैया बोल के बोलना आ, मुझे नहीं लगता कि किसी को भैया बोलना बुरी बात है। तो इस तरीके से जब भैया देखिए टिक्की क्रिस्पी हो गई है, दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन हो गई है, तो उसे निकाल ले रहे हैं। इसके बाद एक बार ये और फ्राई होगी सर्व करते टाइम, तो इसलिए इससे ज़्यादा हमें इसे नहीं पकाना है। और जैसे जैसे टिक्की फ्राई होती जाएगी भैया इसे निकालते जाएंगे और नई टिक्की इसमें डालते जाएंगे। तो ये जो टिक्की है बहुत जल्दी फ्राई हो जाती है क्योंकि हमें इसे बहुत ज़्यादा देर तक पकाना नहीं है। जब आपको सर्व करनी हो तब आप इसे एक बार और फ्राई करें और इसे लोहे के तवे पे ही फ्राई करें, नॉन स्टिक पे उतना अच्छा रिज़ल्ट नहीं आएगा। अब मैं आपको हरी चटनी भी दिखा देती हूँ किस तरीके से बनानी है। तो यहाँ पे मैंने काफ़ी सारा हरा धनिया ले लिया है और आपको डंडी को फेंकना नहीं है, साथ ही थोड़ी सी पुदीने की पत्तियाँ हैं। और यहाँ पे मैंने फ्रेश अपने गार्डन से पुदीने की पत्तियाँ ली हैं, साथ ही मैंने दो हरी मिर्च ऐड कर दी है और काला नमक ऐड किया है टेस्ट के अकॉर्डिंग। साथ ही मैं इसमें डाल दूँगी एक टीस्पून चाट मसाला, थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर और यहाँ पे मैं थोड़ा सा अदरक ऐड कर रही हूँ। तो आधा इंच के करीब मैं यहाँ पे अदरक ऐड कर रही हूँ। अब इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसे पीस लेंगे, चटनी तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे जो हमारी ग्रीन चटनी है, देखा कितनी आसानी से रेडी हो गई। ये देखिए कितनी बढ़िया हरी चटनी हमारी तैयार हुई है, बहुत टेस्टी चटनी है, भैया की रेसिपी है। अब भैया आपको इसे सर्व करके दिखाने वाले हैं कि किस तरीके से आपको चटनी को सर्व करना है। तो यहाँ पे भैया ने टिक्की ली है और इसे प्रेस करके तोड़ दिया है टिक्की को और फिर से इसे फ्राई कर रहे हैं। देखिए किस तरीके से कर रहे हैं भैया। तो आपको इस तरीके से दोबारा टिक्की को फ्राई करना है। कई बार देखा होगा आपने, एक बार फ्राई करते हैं उसके बाद जब खाने लगते हैं तो सॉफ्ट हो जाती है टिक्की। तो ऐसे डायरेक्ट नहीं खाना है, जब आपको सर्व करना हो तो इस टिक्की को इस तरीके से तोड़कर फिर से फ्राई करना है। और जब आप इसे दोबारा फ्राई करेंगे तो बहुत ज़्यादा क्रिस्पी हो जाएगी। तो मार्केट वाले इसी तरीके से टिक्की आपको सर्व करते हैं। आपने देखा भी होगा मार्केट में भैया टिक्की बना बना कर एक साइड में लगा लेते हैं, जब आप उसे लेने जाते हैं तो वो उसे दोबारा फ्राई करते हैं इस तरीके से प्रेस करके।
आप मेरे फेसबुक पेज को ज़रूर लाइक करें, वहाँ पे मेरी नई और पुरानी वीडियोस आती हैं तो वहाँ पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप टिक्की देख सकते हैं कितनी क्रिस्पी हो चुकी है। इसमें आपको तो आवाज़ भी सुनवाने की ज़रूरत नहीं है, आप इसको देख के ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कितनी क्रिस्पी टिक्की है। भैया आपको सर्व करके भी दिखाएंगे अपने स्टाइल में। तो यहाँ पे देखिए कितनी क्रिस्पी टिक्की तैयार हुई है। ये देखिए माइंड ब्लोइंग, अभी से मुंह में पानी आने लग गया। ये देखिए भैया का तरीका, काला नमक डालेंगे, सफ़ेद नमक डालेंगे, हल्का सा भुना हुआ जीरा, लाल मिर्च। ये देखिए भैया भुना हुआ जीरा पाउडर ऐड कर रहे हैं। बिल्कुल अपने स्टाइल में करेंगे, जैसे मार्केट में आपको मिलती है टिक्की, उसी स्टाइल में भैया आपको यहाँ पे सर्व करके दिखा रहे हैं। ये देखिए थोड़ा सा चाट मसाला डाला है। अब यहाँ पे भैया लाल चटनी डाल रहे हैं जो हमने अभी रेडी की थी भैया के स्टाइल में। ये देखिए कितनी बढ़िया रेड चटनी, पाँच मिनट, पाँच सात मिनट लगते हैं इस चटनी को बनाने में, और बिना गुड़ बिना इमली की चटनी है, और साथ में ये हरी चटनी, और ऊपर से ये मीठा दही डाल देंगे। इसमें दही को में हमने थोड़ा सा बूरा डाल के, पाउडर शुगर डाल के इसे फेंट लिया था, और यहाँ पे भैया ने दही डाल दिया और फिर से ऊपर से थोड़ी चटनी डालेंगे। ये देखिए लग रही है ना मज़ेदार, बिल्कुल बाज़ार वाली टिक्की, क्रिस्पी टिक्की, पनीर वाली, वो भी पनीर स्टफिंग की टिक्की। मज़ा आ गया, मुंह में जिस जिसके पानी आया फटाफट से इस वीडियो को कर दीजिए लाइक। अगर भैया को आप thanks बोलना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर इस तरह की।